दोस्तों, किसी ने मुझसे पूछा कि अगर यूनियन में जाना है तो किस टाइप का एटीट्यूड होना चाहिए, किस टाइप का कॉन्फिडेंस होना चाहिए, किस टाइप की फीलिंग्स और इमोशंस होनी चाहिए एक असेंशनर के अंदर, एक असेंशनर के मन में कैसा भाव होना चाहिए। तो मैं इसे एक पुराने बॉलीवुड गाने से के द्वारा आप तक रिले करती हूँ इस फीलिंग को। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। आखिर तुम्हें आना है, ज़रा देर लगेगी, हो बारिश का बहाना है, ज़रा देर लगेगी, आखिर तुम्हें आना है, ज़रा देर लगेगी। तो दोस्तों, प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ये कहना चाह रहे हैं कि जो सेपरेशन है वो बारिश है, बारिश को इसमें सेपरेशन बताया गया है और यूनियन जो है उन दोनों के मिलने को यूनियन बताया गया है, जो भी हैं वो दो व्यक्ति। तो आखिर तुम्हें आना है, ज़रा देर लगेगी, बारिश का बहाना है, ज़रा देर लगेगी। तो एक कॉन्फिडेंस है इसमें जो कैरेक्टर्स है उसके अंदर। अगर आप फिल्म की क्रेडिट्स को चेक करके मुझे राइटर का नाम नीचे कमेंट करके बता सके तो बहुत अच्छा होगा। अब मैं आपसे एक रिक्वेस्ट भी करना चाहती हूँ कि जब आप इस सॉन्ग को सुने तो इसके वीडियो की तरफ ज़्यादा ध्यान मत दें, क्योंकि वीडियो में बहुत ज़्यादा लस्ट दिखाया गया है, लव नहीं दिखाया गया है। इंटीमेसी भी दो तरह की होती है, एक आप प्यार से भी इंटीमेट होते हो लोगों के साथ और एक आप ऐसे लस्ट में भी इंटीमेट होते हो। लस्ट बेस्ड ज़्यादा है, तो गाने की वीडियो पे आप ध्यान मत दीजिए, सिर्फ उसकी लिरिक्स पे और उसके वर्ड्स पे ध्यान दीजिए। और वही मेरा भी पर्पस है इस वीडियो से। मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया था कि किस तरह से कुछ गाने सुन सुन के लोग बिल्कुल ही गुमराह हो जाते हैं और गलत डायरेक्शन में चले जाते हैं, और उसका बहुत सारा जो लेना देना है वो उसकी पिक्चराइजेशन और उसके वीडियो से है। इसी तरीके से इल्यूजन किया जाता है स्प्रेड, और इसी तरीके से प्रोग्रामिंग की जाती है। और छोटे-छोटे बच्चे, यूथ जो प्यूबर्टी में होते हैं, टीनेज में होते हैं, जवानी की तरफ जो रुख कर रहे होते हैं, जिनके हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं, उन लोगों को ऐसा लगता है कि प्यार का मतलब यही है जो ये दिखा रहे हैं इस वीडियो में। तो कहीं ना कहीं वो जो वर्ड्स हैं उसमें ज़्यादा नहीं जाते हैं, सिर्फ उस इमेज पे, विजुअल्स पे चले जाते हैं और फिर अपनी लाइफ में भी उसी तरह के इमेजरी को और उसी तरह के विजुअलाइजेशन को रेप्लिकेट करने की कोशिश करते हैं, thinking that it will give them love, but love नहीं मिलता है, धोखा ही मिलता है। प्यार एक धोखा है वाली फीलिंग आती है उनको। तो चलिए आगे के कुछ लिरिक्स मैं आपसे शेयर करती हूँ। अब इस सॉन्ग में जिसने फेमिनिन कैरेक्टर प्ले किया है वो मैस्कुलिन या मेल कैरेक्टर को बोलती है कि जाने मन तुमने मुझे अपना समझा ही कब था, इमोशनल नेचर होने की वजह से। तो जो उसमें हीरो है वो बहुत अच्छे तरीके से जवाब देता है कि तुम होते जो दुश्मन तो कोई बात ही क्या थी, तुम होते जो दुश्मन तो कोई बात ही क्या थी, अपनों को मनाना है ज़रा देर लगेगी। क्योंकि ऐसा देखा गया है कि ट्विन फ्लेम असेंशन जर्नी में जब लोग जाते हैं तो जो मैस्कुलिन्स होते हैं उनको सोसाइटी की ज़्यादा चिंता होती है, जिनमें फेमिनिन एनर्जी होती है वो जो होते हैं वो दुनिया की इतनी परवाह नहीं करते, वो इन छोटी छोटी प्रॉब्लम्स को ज़्यादा ध्यान नहीं देते और रिलेशनशिप में आगे जाना चाहते हैं और बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हेडेड हो जाते हैं। तो इस स्ट्रॉन्ग हेडेडनेस से कई बार मैस्कुलिन्स डर भी जाते हैं। और अब जब मैं मैस्कुलिन और फेमिनिन कह रही हूँ ना, इसीलिए मैं कह रही थी कि वीडियो भी मत जाइए, वीडियो की पिक्चराइजेशन पे कम जाइए, क्योंकि मैस्कुलिन एनर्जी होती है, फेमिनिन एनर्जी होती है, ये किसी मेल में भी हो सकती है, किसी फीमेल में भी हो सकती है। जिसमें भी ज़्यादा होती है, अगर वो मैस्कुलिन एनर्जी से ही चल रहा है या चल रही है, लड़कियां भी ऐसी बहुत होती है जो मैस्कुलिन एनर्जी से ही ऑपरेट करती हैं और लॉजिकल प्रैक्टिकल होने की वजह से ऐसे पार्टनरशिप्स में चली जाती है, ऐसे Karmic रिलेशनशिप्स में चली जाती हैं जो मटीरियलिस्टिकली तो बहुत अच्छा होता है, सोशली बहुत अच्छा होता है, पब्लिकली बहुत अच्छा होता है और घर वाले बड़े खुश हो जाते हैं उन रिलेशनशिप्स को देख के। लेकिन जब प्रैक्टिकली वो उन रिलेशनशिप्स में जाती हैं तो उनको बड़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि अंदर से वो खुशी नहीं होती बिल्कुल भी। बाहर बाहर से सब अच्छा दिखता है, अंदर अंदर से सब कुछ ऐसे धोखा टाइप, इल्यूजन टाइप फील होता है। तुम होते जो दुश्मन तो कोई बात ही क्या थी, हो तुम होते जो दुश्मन तो कोई बात ही क्या थी। अपनों को अपनों को मनाना है, ज़रा देर लगेगी, ओ बारिश का बहाना है, ज़रा देर लगेगी, आखिर तुम्हें आना है, ज़रा देर लगेगी। कवि ने ऐसा क्या कहा हम ये जान रहे हैं। गाने की पिक्चराइजेशन को मत देखो, एक तो डांस बहुत अजीबो-गरीब किया है और जितने भी उसके स्टेप्स हैं वो सब बहुत लस्ट बेस्ड है, उसमें लव बहुत कम है। हीरोइन का भी आप देख लो, हीरो का भी देख लो। और मुझे लगता है ये जो एक्टर्स होते हैं ये भी वही करते हैं जो I think इनकी किस्मत में लिखा होता है। इनको खुद नहीं पता होता होगा शायद उस वक्त कि हम जो कर रहे हैं इससे दूसरों पे क्या असर होगा। But name, fame and money का फ़ायदा तभी हो सकता है जब आप उस कमाए हुए पैसे को और उस कमाए हुए फेम को, रिकग्निशन को, और रेगुलरली, ये नहीं कि आप ये बोलो हाँ जब मैं फेमस हो जाऊंगा ना तब मैं ऐसे करूंगा या करूंगी, जैसे कोई आपने मन्नत मांगी हो, तो लोग यूजुअली ऐसा करते नहीं हैं। And this is not directed to the actors in this particular song, this is in general I am saying कि मोस्ट ऑफ द पीपल जो अपनी इमेज पे काम करते हैं वो उन्हें कुछ ऐसे काम करने चाहिए, उन पैसों को ऐसी जगह पे स्पेंड करना चाहिए, उस फेम को कहीं ऐसी जगह पे यूटिलाइज करना चाहिए, उस अट्रैक्शन को जो लोगों को उनको देख के होता है, जिससे किसी का भला होए, कोई मिशन वर्क पूरा होए, तब तो उनका जो लाइफ है, उनकी जो लाइफ है वो सार्थक हो जाती है। क्योंकि यहाँ पे हर इंसान वॉलंटियर करने आया है, सेवा ही करने आया है। कोई भी व्यक्ति यहाँ पे ये जो भी आप नेम फेम मनी जनरेट करते हो इसे यहाँ से लेकर नहीं जा सकते। सो, <laughs> कवि क्या कहते हैं, आइए जानते हैं। कवि कहते हैं कि हम दर्द मोहब्बत का मिटा सकते हैं लेकिन, हम दर्द मोहब्बत का मिटा सकते हैं लेकिन ये रोग पुराना है, ये रोग पुराना है, ज़रा देर लगेगी। क्योंकि जो दर्द मोहब्बत का है इसको तो आप मिटा लेते हो, कई लोग मिटा सकते हैं, लेकिन ये रोग इतना पुराना है, ये इतना ओल्ड आर्काइक टाइप का, ये इंसान के ह्यूमन डीएनए में है ये फियर, सेपरेशन का फियर, डर का फियर, अलग होने का फियर, इल्यूजन्स इतने सारे हैं इस धरती के ही है, ये माया के इल्यूजन्स हैं, ये इतना पुराना रोग है, इसको ठीक करने में समय लगता है। तो वो जो भी लोग इरिटेट होते हैं बात बात पे कि वाई वाई इतना टाइम लगता है, ये होता है वो होता है, उनको मैं कहना चाहती हूँ कि प्लीज़ आप इतनी ज़्यादा जल्दबाजी अगर मचा भी लोगे ना तो किसी को कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, वो आप ही की लाइफ में ही है, आपने ही उसे फेस करना, आप ही के साथ होना जो होना, मतलब जो इंटेलिजेंट है वो तो ये बात समझ जाएंगे, जो नहीं है वो भी इंटेलिजेंट बन सकते हैं अगर इस बात को समझ लें तो। हम दर्द मोहब्बत का मिटा सकते हैं लेकिन, हम दर्द मोहब्बत का मिटा सकते हैं लेकिन ये रोग, ये रोग पुराना है, ज़रा देर लगेगी। ओ बारिश का बहाना है, ज़रा देर लगेगी। आखिर तुम्हें आना है, ज़रा देर लगेगी। So on this lovely note मैं इस वीडियो को यहीं पे क्लोज़ करती हूँ और इन्जॉय करते रहिए इनर वर्क को, असेंशन जर्नी को। इतना बुरा नहीं है, वो बुरा इसीलिए लगता है क्योंकि माइंड में कुछ ऐसे मैसेजेस होते हैं, कुछ ऐसी प्रोग्रामिंग होती है जो आपको बार बार ये कहती है कि आप लोनली हो, आप अकेले हो, आप अनवर्दी हो, आपको कोई पसंद नहीं कर सकता, आप में ये नहीं है, आप में वो नहीं है। सारी मटेरियलिस्टिक चीज़ें होती हैं, सारी सांसारिक चीज़ें, मोह माया की चीज़ें हैं। तो <laughs> मोह माया से दूर हो जाइए दोस्तों, सब मोह माया है। On this note I will see you soon in another one. Personal sessions भी आप मुझसे ले सकते हैं, अगर आप इंडिया से हैं ख़ास तौर से तो आपको डिस्काउंट मिल सकता है, लेकिन personal session आप तभी लेना जब आप उसके लिए रेडी हो, क्योंकि भाई जो एक बार इसमें घुस जाता है तो फिर वो वापस मुड़ के नहीं जा सकता है। फिर तो inner work is a lifestyle and ascension ही ज़िंदगी है, असली ज़िंदगी असेंशन में ही है। I will see you soon in another one. One love, peace out and जय श्री राम।